नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Sapno Ki Udaan में। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपके साथ और सहयोग के बिना हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हमें उम्मीद है आप अपना कीमती साथ अवश्य देंगे। आप सभी का दिल से आभार। और दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, कहानी लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी समझ में आएगी। धन्यवाद आप सभी का। ये कहानी है दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाले अंतिम हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान और उनकी पत्नी संयोगिता की। संयोगिता पृथ्वीराज के परम शत्रु जयचंद की पुत्री थी। दिल्ली के सिंहासन पर बैठने के बाद युवा सम्राट पृथ्वीराज की ख्याति दूर दूर तक फैल गई थी। इधर राजकुमारी संयोगिता के रूप के भी खूब चर्चे थे। इन दोनों के बीच प्रेम की कड़ी बना एक चित्रकार। वह देश भर में घूम घूम कर पराक्रमी योद्धाओं के चित्र बनाता था। इसी तरह पृथ्वीराज का चित्र भी कन्नौज जा पहुंचा। उनका चित्र देखने के बाद राजमहल की लड़कियों के बीच उनके ही चर्चे थे। ये चर्चाएं जब राजकुमारी संयोगिता तक पहुंची तो उनका भी मन हुआ कि पृथ्वीराज का चित्र देखा जाए, और जब उन्होंने चित्र देखा तो पहली ही नजर में वह पृथ्वीराज पर अपना मनहार बैठी। इसी तरह इसी चित्रकार के द्वारा ही संयोगिता का चित्र पृथ्वीराज के पास पहुंचा और इधर वही हाल हुआ जो उधर संयोगिता का था। इसी बीच जयचंद ने संयोगिता का स्वयंवर रचने का फैसला किया। पृथ्वीराज को छोड़ उसने सभी राजकुमारों के पास नेता भेजा। इधर पृथ्वीराज को नीचा दिखाने के लिए उसने उनके समान मूर्ति बनाकर उसे द्वार पर द्वारपाल की भांति खड़ा कर दिया। संयोगिता जब अपना वर चुनने स्वयंवर में आई तो पृथ्वीराज को वहां ना देखकर निराश हो गई, लेकिन तभी उसकी नजर द्वार पर पड़ी उनकी मूर्ति पर गई। सभी राजकुमारों को छांटती हुई संयोगिता पृथ्वीराज की मूर्ति के पास उसे वरमाला पहनाने पहुंच गई। जैसे ही संयुक्ता ने उनकी मूर्ति के गले में वरमाला डालनी चाहिए, वैसे ही पृथ्वीराज वहां पहुंच गए और वरमाला मूर्ति की जगह खुद उनके गले में पड़ गई। जयचंद ये देखकर गुस्से से लाल हो गया। वो संयोगिता को मारने तलवार लेकर आगे बढ़ा, लेकिन उससे पहले ही पृथ्वीराज उसे लेकर वहां से निकल आए। दोनों एक तो हो गए, लेकिन इस वजह से जयचंद के मन में पृथ्वीराज के लिए और ज्यादा द्वेष भर गया। मिर्जा और साहिबा। ये कहानी है दानाबाद गांव में पैदा हुए खरल कबीले के एक लड़के मिर्जा और उसके मामा की बेटी साहिबा की। मिर्जा बचपने से ही अपने मामा के यहाँ रहता था। मिर्जा और साहिबा बचपन से एक दूसरे के साथ खेल कूद कर बड़े हुए।
बचपन का ये साथ जवानी तक पहुंचते पहुंचते मोहब्बत में बदल गया था। शायद मिर्जा साहिबा एक हो जाते अगर घर के बेटों का दखल इसमें ना बढ़ता तो। वंजल खान इस रिश्ते को अपना सकता था, लेकिन साहिबा के भाई शमीर को ये रिश्ता किसी कीमत पर मंजूर नहीं था। एक तरफ जहां मिर्जा को अपनी मोहब्बत सबसे बड़ी लगती थी, वहीं दूसरी तरफ शमीर मानता था कि उसका अपनी बहन के लिए प्यार तथा परिवार की इज्जत मिर्जा की मोहब्बत पर भारी पड़ेगी। शमीर ने जैसे तैसे मिर्जा को उसके गांव दानाबाद भेज दिया और इधर साहिबा की शादी कहीं और तय कर दी। इस बात का पता जब मिर्जा को लगा तो उसने जोश में आकर अपना घोड़ा तैयार कर लिया और निकल पड़ा साहिबा को अपनी बनाने। मिर्जा साहिबा को भगाने में कामयाब हो गया। दोनों काफी दूर निकल आए थे। मिर्जा रास्ते में एक जगह आराम करने के लिए रुका। एक पेड़ की छांव में साहिबा के साथ सुकून से बैठा मिर्जा कुछ देर के लिए सो गया। इस बीच साहिबा ने अपने भाइयों को बचाने के लिए मिर्जा के तीर तोड़ दिए। दरअसल वो मिर्जा की ताकत को जानती थी। उसे पता है कि उसके तीरों के सामने उसके भाई नहीं टिकेंगे। दूसरी ओर उसे विश्वास था कि वो अपने भाइयों को मना लेगी। इतनी ही देर में मिर्जा को चारों तरफ से घेर लिया गया। मिर्जा अपने तीर खोजता रहा, मगर सारे तीर टूटे चुके थे। वो समझ गया कि ये साहिबा का किया है। इधर मिर्जा मौत के घाट उतार दिया गया। साहिबा उसकी मौत को बर्दाश्त नहीं कर सकी तथा उसने खुद को मार लिया। साहिबा बेवफा नहीं थी, बस वो सही गलत तय ना कर पाए। उसे मिर्जा और अपने भाइयों दोनों से प्यार था।